नमस्कार, ULTIMATE LAW ASSOCIATES में आपका स्वागत है। इस सेशन में doctrine of res gestae in Indian legal system read with section 6 of the Indian Evidence Act को डिटेल में देखेंगे। स्टार्ट करते हैं। Concept of res gestae under the Indian Evidence Act 1872 discuss करना है। सबसे पहले हम देखेंगे कि रेस जेस्टे की डेफिनेशन भारतीय साक्ष्य अधिनियम में कहीं प्रोवाइड की गई है, तो हम पाते हैं कि कहीं भी भारतीय साक्ष्य अधिनियम में रेस जेस्टे की कोई परिभाषा या प्रावधान नहीं दिया गया है। तो रेस जेस्टे आता कहाँ है? तो सेक्शन 6 में एक वर्डिंग यूज की गई है, forming part of same transaction. यही इनडायरेक्टली रेस जेस्टे की मांग करता है। इसे भी हम आगे डिटेल में देखेंगे। जब हम सेक्शन 6 पढ़ते हैं तो सेक्शन 6 पढ़ने के साथ साथ हमें तीन चीज़ें अच्छे से देखनी होती हैं, meaning of transaction, meaning of same transaction and meaning of forming part of same transaction. ये तीनों जब हम देख लेंगे तो हमें सेक्शन 6 अच्छे से क्लियर हो जाएगा। अब आते हैं सेक्शन 6 पे। सेक्शन 6 कहता है कि relevancy of facts forming part of same transaction, ये मार्जिनल नोट है सेक्शन 6 का। आगे कहता है कि fact which though not in issue which are so connected with the fact in issue as to form part of the same transaction are relevant whether they occurred at the same time and same place or at different time and different places. इसको हम इजी करके समझने की कोशिश करते हैं। कोई एक फैक्ट नंबर 1 है जो कि नॉट इन इशू है और कोई दूसरा फैक्ट नंबर 2 है जो कि इन इशू है। तो फैक्ट नंबर 1 जो नॉट इन इशू है वो फैक्ट नंबर 2 जो कि इन इशू है उससे कुछ इस तरह कनेक्टेड हो कि वो forming part of the same transaction बनाता हो। जब फैक्ट नंबर 1 फैक्ट नंबर 2 से forming part of same transaction बनाते हुए कनेक्टेड होगा तो वह section 6 of Indian Evidence Act के अकॉर्डिंग रिलेवेंट होगा। फैक्ट नंबर 1 जो कि नॉट रिलेवेंट है और फैक्ट नंबर 2 जो कि इन इशू है, fact number 1 not in issue और फैक्ट नंबर 2 इन इशू, जब दोनों मिलके एक ही संव्यवहार का भाग बनाते होंगे तो अब भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 6 के अंतर्गत सुसंगत होंगे, चाहे फैक्ट नंबर 1 और फैक्ट नंबर 2 एक ही समय और एक ही स्थान पर हुए हों या विभिन्न समयों और विभिन्न स्थानों पर घटित हुए हों। एक बार धारा 6 को हम हिंदी में देख लेते हैं। धारा 6 का, का मार्जिनल नोट एक ही संव्यवहार के भाग होने वाले तथ्यों की सुसंगति। जो तथ्य विवाद न होते हुए भी किसी विवाद तथ्य से उस प्रकार संसंगत हैं कि वे एक ही संव्यवहार के भाग हैं, वे तथ्य सुसंगत हैं, चाहे वे उसी समय और स्थान पर या विभिन्न समयों और स्थानों पर घटित हुए हों। ये हिंदी वर्जन है सेक्शन 6 का।
फिर एक केस आता है Gentala Vijay Vardhan Rao and other versus state of Andhra Pradesh, supreme court का ये केस है, 1996 में डिसाइड हुआ था। इस मामले में माननीय सर्वोच्च न्यायालय ने स्पष्ट किया कि section 6 of Indian Evidence Act is exception of the principle of hearsay evidence is not admissible. अनुश्रुत साक्ष्य ग्राह्य नहीं है कि नियम का अपवाद है रेस जेस्टे। भारतीय साक्ष्य अधिनियम की धारा 6 के अंतर्गत इंग्लिश लॉ का रेस जेस्टे का प्रिंसिपल भारत में क्लियरली एक्सेप्ट नहीं किया गया है, लेकिन धारा 6 में प्रयुक्त शब्दांश so connected with the fact in issue as to form part of the same transaction indirectly res gestae की डिमांड कर देता है। ये जो वर्डिंग है so connected with the fact in issue as to form part of the same transaction का अर्थ उन परिस्थितियों से है जो फैक्ट इन इशू से इस प्रकार जुड़े होते हैं कि फैक्ट इन इशू को एक्सप्लेन करते हैं तथा फैक्ट इन इशू के पहले की परिस्थितियों को फैक्ट इन इशू से जुड़े होने का तर्क देते हैं। इसी मामले में सर्वोच्च न्यायालय ने यह भी धारित किया कि यदि घटना और कथन के मध्य थोड़ा सा भी अंतराल है जो कि फैब्रिकेशन, मतलब कि उसमें कुछ जोड़ने घटाने के मैनिपुलेशन करने के लिए टाइम दे देता है, तो वह रेस जेस्टे का पार्ट नहीं होगा। इस केस का नाम था Gentala Vijay Vardhan Rao versus state of Andhra Pradesh. वास्तव में Indian Evidence Act के निर्माताओं ने इंग्लिश लॉ के प्रिंसिपल ऑफ रेस जेस्टे को अनसर्टेनिटी के कारण सेक्शन 6 में क्लियरली एक्सेप्ट नहीं किया, लेकिन so connected with the fact in issue as to form part of the same transaction में ही रेस जेस्टे के सिद्धांत को समाहित करने की कोशिश की। सेक्शन 6 का इलस्ट्रेशन ए उन कंडीशन को क्लियर करता है जब statement fact forming part of the same transaction होते हैं, और इलस्ट्रेशन बी उन परिस्थितियों का उल्लेख करता है जब एक्ट और omission fact forming part of the same transaction होते हैं। वास्तव में fact forming part of same transaction होने के लिए फिजिकल एंड मेंटल दोनों ही कंडीशन का होना आवश्यक होता है। अब आते हैं ट्रांजैक्शन को समझ लेते हैं, meaning of transaction, meaning of same transaction को समझ लेते हैं। ट्रांजैक्शन मीन्स होता है an affair a business carried on, एक कार्य या व्यवहार जो किया जाता है, जिसे हम संव्यवहार भी कह सकते हैं ट्रांजैक्शन को। तो संव्यवहार क्या है, तो उसका भारतीय साक्ष्य अधिनियम में ट्रांजैक्शन की कोई स्टैट्यूटरी डेफिनेशन प्रोवाइड नहीं की गई है, इवन कहीं भी स्टैट्यूटरी डेफिनेशन ट्रांजैक्शन की मिली नहीं। According to sir James F Stephen, संव्यवहार परस्पर संबद्ध तथ्यों का समूह है जिसे एकल नाम दिया जा सकता है, जैसे कि संविदा का संव्यवहार, अपराध का संव्यवहार।
गज्जूलाल वर्सेस फतेहलाल के केस में ट्रांजैक्शन को परिभाषित करने की कोशिश की गई। गज्जूलाल वर्सेस फतेहलाल के केस में न्यायालय ने ट्रांजैक्शन को कुछ इस तरह परिभाषित किया कि it is an act or process or some business or dealing carried on or transacted by two or more than two person. ये ट्रांजैक्शन की डेफिनेशन गज्जूलाल वर्सेस फतेहलाल के केस में दी गई। संव्यवहार एक से अधिक व्यक्तियों के बीच एक प्रकार का बर्ताव होता है। यही कारण है कि सर स्टीफन ने ट्रांजैक्शन की डेफिनेशन कुछ इस तरह से दी। सर स्टीफन ने ट्रांजैक्शन की जो डेफिनेशन दी वो यह दी कि transaction is a group of facts so connected together as referred to by a single legal name such as a crime or a contract or wrong or other subject matter of inquiry which may in fact in issue. ये डेफिनेशन जे एफ स्टीफन के द्वारा दी गई थी। In eyes of law, transaction is a connection of the fact. यह कई तथ्यों का एक कनेक्शन होता है जो इस तरह से जुड़े होते हैं कि अंत में उनका स्वतंत्र विधिक अस्तित्व आ जाता है, उसे ही हम संव्यवहार कहते हैं। अब सेम ट्रांजैक्शन को समझने की कोशिश करते हैं। प्रश्न यह है कि सेक्शन सिक्स के मार्जिनल नोट में यूज्ड वर्ड सेम का क्या अर्थ होगा? तो वर्ड सेम को अधिनियम में कहीं परिभाषित नहीं किया गया है, परंतु सेक्शन सिक्स के हेडिंग और बॉडी में प्रयुक्त शब्द सेम फैक्ट इन इशू को इंडिकेट करता है। अर्थात जो तथ्य फैक्ट इन इशू को या तो एक्सप्लेन करते हो या फैक्ट इन इशू से इस तरह जुड़े हों कि उसे अलग नहीं किया जा सके, वह सेम की कैटेगरी में आएंगे। एग्जाम्पल के तौर पे सूरत धोबनी का केस था जिसमें अभियुक्त ने अपने पुत्रवधू की जीभ को लोहे के गर्म राड से दागने की कोशिश की थी। भागते समय पीड़िता ने अपने पड़ोसियों से कहा था कि सास, जो कि उस अभियुक्त थी, ने लोहे से दागने का कार्य किया। अभियुक्त भी पड़ोसियों के बगल में ही उस समय खड़ी थी। इस मामले में फैक्ट इन इशू यह था कि क्या अभियुक्त ने अपने पुत्र वधू को गर्म लोहे से दागने का प्रयास किया। तो न्यायालय ने पाया कि घटना एक दूसरे से इतनी जुड़ी हुई थी कि गर्म लोहे से दागने की कहानी स्वयं ही बयान कर रही थी। अतः यह forming part of the same transaction में सेम को एक्सप्लेन करने के लिए बहुत ही बेहतरीन एग्जाम्पल है। It means the act speak through person and not person about that. दूसरे शब्दों में घटना अपनी कहानी कार्य द्वारा स्वयं स्पष्ट करती हो। अब आते हैं fact forming part of the same transaction को समझने की कोशिश करते हैं। ज्वाला सहाय वर्सेज क्राउन के केस में fact forming part of the same transaction को एक्सप्लेन करते हुए न्यायालय ने चार सिद्धांत धारित किए। पहला, they are the acts talking for itself and not what people say when talking about act. वे कार्य जो स्वयं बोलते हैं, कार्य ही बोलता है, न कि व्यक्ति एकत्रित होकर घटना के बारे में बोलते हैं। परिस्थितियां अपनी कहानी स्वयं बताएं तब forming part of the same transaction माना जाएगा, अन्यथा नहीं माना जाएगा। दूसरा है कि they must stand in a immediate causal relation with the act. और तीसरा है the act must create hearsay and not hearsay the act. और फाइनली चौथा है the act must speak through the person and not person about that. ये चार सिद्धांत धारित किए गए ज्वाला सहाय वर्सेज क्राउन के केस में। इसी चारों सिद्धांत में से अगर कोई एक भी फॉलो होता है तो वो same transaction, fact forming part of the same transaction में आएगा। Facts forming part of the same transaction पे एग्जाम्पल के रूप में एक केस लॉ है जिसका नाम है V Chandrashekhar Rao versus P Satyanarayan Rao. इस मामले के तथ्य इस प्रकार थे कि एक व्यक्ति ने शराब के नशे में अपनी पत्नी एवं पुत्री की हत्या कर दी। अभियुक्त के पिता ने मृतक पत्नी के पिता को, पीड़िता के पिता को, मृतका जो थी उसके पिता को फोन कॉल पे इस घटना की सूचना दी कि लड़के की मानसिक स्थिति ठीक नहीं है, अतः उसने आपकी लड़की की हत्या कर दी। इस मामले में न्यायालय के समक्ष प्रश्न यह था कि, कि दी गई सूचना अभियुक्त के पिता के द्वारा मृतका के पिता को फोन कॉल पे दी गई सूचना forming part of the same transaction माना जाएगा या नहीं माना जाएगा। तो न्यायालय ने निर्णय दिया कि कि यह सूचना जो कि अभियुक्त के पिता के द्वारा मृतका के पिता को दी गई है वह सूचना forming part of the same transaction इस मामले में नहीं माना जाएगा, क्योंकि यह क्लियर ही नहीं हो पा रहा था कि अभियुक्त के पिता ने कब सूचना दी और किस परिस्थिति में सूचना दी। क्योंकि जो एक्ट और स्टेटमेंट जो कहा जाता है कि एक्ट और स्टेटमेंट में फैब्रिकेशन या मैनिपुलेशन का टाइम नहीं होना चाहिए, वह घटना से बिल्कुल कनेक्टेड होनी चाहिए, क्लोजली कनेक्टेड होनी चाहिए। तो इस मामले में क्लियर नहीं हो पा रहा था, अगर क्लियर हो पाता तो बात कुछ और होती। तो fact forming part of the same transaction पे तीन लीडिंग केस हैं। पहला है ज्वाला सहाय वर्सेज क्राउन, जिसमें चार रूल हेल्ड किए गए, सिद्धांत प्रतिपादित किए गए। दूसरा Mahendra Pal versus state of UP का केस है। इस मामले में सर्वोच्च न्यायालय के समक्ष पहली बार यह प्रश्न आया था कि what is the meaning of the forming part of the same transaction given in Indian Evidence Act section 6 of the Indian Evidence Act. तो ये Mahendra Pal versus state of UP के मामले में ज्वाला सहाय वर्सेस क्राउन के मामले में प्रतिपादित सिद्धांत को मान्यता प्रदान की गई। फिर एग्जाम्पल के रूप में V Chandrashekhar Rao versus P Satyanarayan Rao का केस।
यहीं पे res gestae completely precisely close करता हूँ। मैंने पूरी कोशिश की है कि कंप्लीट रेस जेस्टे आपके समझ में आ जाए। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा तो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। और इस वीडियो को पीडीएफ में पाने के लिए आप हमारे टेलीग्राम ग्रुप से भी जुड़ सकते हैं, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया जाएगा। धन्यवाद।